दोस्तों, OLD IS GOLD में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में आज आपको GHRELU,GHRELU मर्दानगी शक्ति बढ़ाने के मैं दो पांच नुस्खे आपको दे रहा हूँ। आज साल का अंतिम दिन यानी कि 2020 की विदाई, 31 दिसंबर आज 2020 है और ये साल बड़ा ही उथल-पुथल और दुखदाई रहा। ईश्वर से प्रार्थना है, श्री हनुमान जी से प्रार्थना है कि आने वाला साल 2021 यानी कि कल से बहुत अच्छा आएगा। सुख, समृद्धि, शांति, पूरे देश को तंदुरुस्ती, निरोगता ये सब मिलेगी और परमात्मा की कृपा सबके ऊपर बरसेगी, पूरे संसार के ऊपर बरसेगी, पूरे देश के ऊपर बरसेगी। आने वाले साल का आप बहुत अच्छे तरीके से स्वागत करें। और एक बात मैं आपको ज़रूर कहता हूँ, ये आज इसलिए कहता हूँ कि आज साल का अंतिम दिन है। जो गलतियाँ हमसे 2020 में हुई वो गलतियाँ अब ना हो। इसके लिए आपको सादगी अपना लेनी चाहिए। जितनी सादगी से आप रहेंगे, आपका खाना पीना सादगी से रहेगा, आपका रहन सहन सादगी से रहेगा, आपकी भाषा जो है बोलने की वो सादगी से रहेगी और आपका व्यवहार हर किसी से प्यार और मोहब्बत का रहेगा। तो ये साल 2021 बहुत अच्छा गुजरेगा। ये हमें परिवर्तन अपने अंदर करना है। जो अपन से बड़े हैं, माता हैं, पिता हैं, बुजुर्ग हैं, उनका आदर और उनका सत्कार होना चाहिए। और इसके अलावा जो जितने ये दंगे फसाद, हड़तालें और ये सब नहीं होनी चाहिए। अपने जो देश के अंदर जो पहिया चलता है, आर्थिक रूप से सबको दो रुपया कमाई का जरिया है, उसे चालू रखना चाहिए, उसे कभी नहीं रोकना चाहिए।
न कोई हड़ताल करनी चाहिए, न कोई झगड़ा करना चाहिए। सबको आपस के अंदर बहुत प्यार और मोहब्बत से रहना चाहिए। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब अपने भाई हैं, सब एक ही चमड़ी से बने हैं। कहीं भगवान ने कहीं भी फर्क नहीं रखा। फर्क थोड़ा सा भगवान ने नहीं रखा, वो जलवायु और क्लाइमेट के हिसाब से कहीं गोरा बना दिया तो कहीं हल्का काला बना दिया, लेकिन उसने बनावट के अंदर कहीं कोई कमी नहीं रखी। सबको वो कुछ दिया है जो हर किसी को चाहिए। कहीं भी भेदभाव नहीं किया। अरे जब उसने ही कहीं भेदभाव नहीं किया तो आप और हम क्यों भेदभाव करते हैं? किसी अच्छे हिंदू विद्वान ने, अरे अक्सर दो अगर मौला के ले लिए, अल्लाह के ले लिए, अरे तो वो भी तो भगवान हैं, क्या हो गया इसमें, कौन सा पहाड़ टूट गया? तो ऐसे छोटी मोटी बातों को ज़्यादा हवा न दें और इससे धर्म से न जोड़ें। आदमी स्वतंत्र है, हर एक कोई स्वतंत्रता प्राप्त है। मैं बैठा बैठा राम राम करता करता यदि अल्लाह अल्लाह करूं, क्या हो गया इसमें? किसको तकलीफ हुई, किसको तीर लगा, किसको क्या हुआ? अरे हमारे ऐसे बहुत मुसलमान भाई हैं अभी भी जो दिवाली मनाते हैं, होली मनाते हैं और प्यार और मोहब्बत से रहते हैं, और वो छोटे से मोटे यहीं पे हुए हैं, वही पगड़ पहनते हैं, उनका रहन सहन बिल्कुल वही है जो आपका और हमारा है। फिर ये भेदभाव क्यों? ये पक्का आज से कल से आप एक मन के अंदर दृढ़ विश्वास लेकर के कि हम सब भाई हैं और सब भाई अगर मिल गए तो ये देश अपना सर्वोपरि देश रहेगा। अपने अपने मजहब को खूब आप आराम से मनाइए, इसमें कोई किसी की बाधा नहीं होनी चाहिए। हिंदू अपने धर्म को माने, मुसलमान भाई अपने धर्म को माने, सिख भाई अपने धर्म को माने, हर किसी को ये एक अधिकार है कि वो अपने धर्म को माने, अपने माता पिता को माने, अपनी संस्कृति को माने और सबको जन्म देने वाला और सबकी हिफाजत करने वाला, उसकी शक्ति, उसका क्या नाम है? न उसका नाम राम है, न उसका नाम कृष्ण है, न उसका नाम अल्लाह है, न उसका नाम गॉड है। वो कौन है जो इस पूरी पृथ्वी को चलाता है, जो सबके खाने की और पीने की व्यवस्था करता है और इस पृथ्वी के अंदर संतुलन बनाए रखता है, ठंडी हवा आपको देता है, ऑक्सीजन आपको देता है, पीने को पानी आपको देता है, सर्दी से बचने के लिए आग आपको देता है, आपको क्या नहीं देता, वो कौन सी शक्ति है? उस शक्ति को सर्वोपरि मानो, जिसको एक एक प्राणी की फिक्र है, उसको सर्वशक्तिमान वो है। किनका है? सारे संसार का, सारी जातियों का और सारे इंसानों का और सारे जीव जंतुओं का एक ही मालिक है। वो है जिसका कोई नाम नहीं। उसकी सत्ता को स्वीकार करो, वो सबको देखता है, उसकी निगाह बहुत दूर दूर तक है, वो किसी को भी भूखा नहीं सुलाता, वो सबको पेट भरता है। उस परम पिता परमेश्वर को, सब उसकी शक्ति को, जिसका कोई नाम नहीं, जो इस पूरी पृथ्वी को चलाता है, संसार को चलाता है, और ऐसे अभी भी कहीं अदृश्य, जो कि न कोई वैज्ञानिकों को पता, न कोई ज्योतिषियों को पता, ऐसे ऐसे जहाँ मनुष्य रहते हैं, जहाँ जानवर और प्राणी रहते हैं, जहाँ सूक्ष्म से सूक्ष्म, आज कहते हैं ना कि एलियंस आकाश के गंगा में रहते हैं, कोई कहते हैं कि वहाँ ये जीवन है, कोई कहते हैं, उन सबको जो संचालित करता है वो सर्वोपरि है। उसकी सत्ता को स्वीकार करके, और उसने क्या कहा, मानव को मानव की सेवा करनी चाहिए, मानव को जीव मात्र के ऊपर दया करनी चाहिए। अरे जीव सबका एक सा ही होता है। जो निर्जीव, जो ना समझ हैं, जो जुबान से बोल नहीं सकते, वो गाय हैं, बछड़ा है, बकरी है, बकरा है, कोई भी है, उसे क्यों हलाल करें? उनका कितना जी दुख पाता है, ये थोड़ी कल्पना करके सोचो। अपने शरीर पे एक जरा सा भी खरोंच लग जाए तो कितनी तकलीफ होती है। पट्टी करवाते हैं, बैंडेज करवाते हैं, वो करवाते हैं, एटीएस का इंजेक्शन लगाते हैं। तो इसी तरह जिस तरह आप अपने शरीर को समझते हैं, इसी तरह हर एक प्राणी मात्र को समझिए। हर एक प्राणी मात्र को जीने का अधिकार है, उसे आप उसका वध नहीं करें, उसकी हत्या नहीं करें, चाहे वो कोई भी प्राणी क्यों न हो। जिसने इस पृथ्वी को बनाया, जिसने इस संसार को बनाया, उसने सबको अधिकार दिया है। उसके अधिकारों का उल्लंघन क्यों करते हो? आज से शपथ लो कि हम किसी भी जीव को, वो चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, उसको हम कभी नहीं सताएंगे। हम उससे मोहब्बत करेंगे, हम उससे प्यार करेंगे। ये हुई बात। अब मैं आपको आज GHRELU पांच NUSKHE दे रहा हूँ। ये स्लाइड सामने पहले करता हूँ आपके। हम्म, ये GHRELU NUSKHE मैं आपको दे रहा हूँ। हाँ, देखिए, सेक्स पावर को बढ़ाने के लिए GHRELU NUSKHE, GHRELU नुस्खों को आप कमजोर ना आंकें। हम्म, ये नुस्खा मैं आपको जो दे रहा हूँ, इसमें पहला जो नुस्खा है, जो चमत्कारी नुस्खा है, लहसुन। लहसुन को सेक्स शक्ति बढ़ाने और सेक्स संबंधी कमजोरी को दूर करने में बहुत उपयोगी माना गया है लहसुन को। लहसुन की दो तीन कलियां रोजाना खाने से सेक्स क्षमता बढ़ती है। ये एक बहुत ही अच्छा नुस्खा है। ये मत सोचिए कि हम लहसुन को जानते हैं। अगला जो मैं आपको नुस्खा देता हूँ, प्याज। प्याज भी सेक्स शक्ति बढ़ाने में काफ़ी सहायक है, खास तौर से सफ़ेद प्याज। सफ़ेद प्याज में गुण ज़्यादा होते हैं। जिन्हें सेक्स संबंधी कोई भी कमजोरी हो, उन्हें प्याज का सेवन करना चाहिए। छः मिलीलीटर प्याज का रस और तीन ग्राम गाय का घी और ढाई चम्मच शहद, ये एक साथ मिला करके रोज सुबह है शाम पीकर ऊपर से मिश्री मिला हुआ गाय का दूध पिएं। ये प्रयोग दो तीन महीना करने से वीर्य में वृद्धि होती है, सेक्स पावर बढ़ती है। देखिए ये बहुत अच्छा नुस्खा है, लेकिन आप गलती कहाँ करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। आप शुरुआत तो कर लेते हैं और पाँच सात दिन के अंदर ही जब आपको रिजल्ट नहीं आते हैं कि इसमें कोई वो कुछ नहीं है, हटाओ एक तरफ, बस यहाँ आकर के मात खा जाते हैं। आप उसको, ये GHRELU नुस्खा है, ये धीमी गति से काम करेगा, लेकिन जो काम करेगा धीमी गति से तो पक्का काम होगा। अरे जब कछुआ चलता है तो बहुत धीमी गति से चलता है, लेकिन वो इतना धीमे चलते चलते ही कोसों का सफर पूरा करता है। और खरगोश होता है वो इतना फास्ट चलता है, लेकिन दस कदम की दौड़ के अंदर हाँफने लग जाता है। इसलिए ये जो नुस्खा मैं आपको बता रहा हूँ इसको मामूली ना समझो, मैं आपको दोबारा और बोल देता हूँ। सफ़ेद प्याज का सेवन करना चाहिए, है ना। तो इसका सफ़ेद प्याज का छः एम एल रस और तीन ग्राम गाय का घी और ढाई चम्मच शहद, इनको मिला करके और सुबह शाम चाटें। बहुत टेस्टी है और ये प्रयोग तीन महीना करें। अगर तीन महीने में काम नहीं करे तो कहना बुढ़ा झूठ बोल गया। कभी झूठ नहीं बोलूँगा, ये काम करेगा, लेकिन आपको तीन महीना करना होगा। हाँ, अगला जो मैं नुस्खा दे रहा हूँ, दिन में अभी मौसम नहीं है लेकिन आएगा, दिन में दो बार जामुन खाने से भी बहुत ताकत शरीर को प्राप्त होती है। अगला जो नुस्खा है, 200 मिलीलीटर गाय के दूध में एक चम्मच शहद मिलाकर पीने से वीर्य की कमी दूर होती है। बहुत प्यारा नुस्खा है। 201 गिलास गाय के दूध के अंदर एक चम्मच शहद को डाल करके आप रोज पीजिए दो तीन महीना, फिर देखिए कमाल।
अगला नुस्खा मैं आपको जो दे रहा हूँ, पंद्रह ग्राम सफ़ेद मूसली की जड़ को एक कप दूध में उबाल कर दिन में दो बार लें। इसके नियमित सेवन से नपुंसकता शीघ्र पतन से छुटकारा मिलता है। बहुत प्यारा नुस्खा, बहुत सरल नुस्खा। पंद्रह ग्राम मूसली का, मूसली की जड़ और मूसली एक ही चीज होती है। पंद्रह ग्राम मूसली की जड़ को एक कप दूध में उबाल लें, इतने इतने टुकड़े कर लें या गेहूं जैसे टुकड़े कर लें। पंद्रह ग्राम इसके मूसली के छोटे छोटे टुकड़े करके और एक कप दूध के अंदर उसको उबाल लें और इस तरह से सुबह पिएं और इसी तरह से शाम को पिएं। इसके नियमित सेवन से नपुंसकता और शीघ्र पतन ये दोनों ही ठीक होंगे। आगे मैं आपको और कुछ बता रहा हूँ। सेक्स इच्छा बढ़ाने के लिए, सेक्स की इच्छा बढ़ाने के लिए 150 ग्राम गाजर, अभी खूब आ रही है, 150 ग्राम गाजर को काट कर हाफ बाइल्ड अंडा और एक टेम्पुन शहद मिलाकर दो महीने तक एक दिन में एक बार खाएं। ये नुस्खा भी बहुत प्यारा है। हालांकि मैं अंडा नहीं खाता, लेकिन दवा तो दवाई है। हाँ, सर्दी के मौसम के अंदर सेक्स पावर बढ़ाने के लिए डेढ़ सौ ग्राम अभी गाजर आ रही है, इसको काट करके और आधा बॉइल्ड करें और अंडा और एक टेम्पुल शहद, टेम्पुल का मतलब बड़ा चम्मच, ये मिला करके एक वक्त खाएं और दो महीने तक खाएं। इससे सेक्स शक्ति बहुत बढ़ती है। अगला जो नुस्खा है, सर्दी के मौसम में सुबह दो तीन खजूर को गाय के घी में भून कर नियमित रूप से खाने से सेक्स पावर बहुत बढ़ती है। अरे खजूर के ठेले भरे पड़े हैं, क्यों नहीं खाते हो आप? हाँ, अगला नुस्खा ये भी बहुत अच्छा है। एक ग्राम जायफल का चूर्ण एक ग्राम जायफल का चूरन सुबह ताजे पानी के साथ लेने से सेक्स पावर बढ़ती है। सेक्स शक्ति बढ़ाने के लिए रोजाना 10 ग्राम छुहारे खाने चाहिए, यानी कि एक छुहारा खाना चाहिए। जब खजूर नहीं आए उस वक्त, अभी खजूर खाएं, और जब खजूर नहीं आते हैं तो कूटे हुए छुहारे, बादाम, पिस्ता, बेल फल के बीज, इनको समान मात्रा में मिलाकर खाने से सेक्स की हर तरह की कमजोरी ठीक होती है। कुछ मुनक्का को अच्छी तरह से पानी से धोकर दूध में उबालें, इससे वो फूलकर मीठे हो जाएंगे। इन्हें खाने के बाद गाय का दूध पिएं, ये आपकी ताकत को कम नहीं होने देंगे। इसके अलावा जो अगला नुस्खा है, सुबह नाश्ते में एक गिलास टमाटर के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर पीने से शरीर की शक्ति बढ़ती है। टमाटर की कमी नहीं है दोस्तों, आराम से आप टमाटर निकालिए, रस एक गिलास और एक दो चम्मच शहद मिला के पीजिए। अगला जो नुस्खा है, एक चम्मच बड़ी कटी हुई हरे धनिए को एक कप पानी में 15 मिनट तक ढककर उबालें। इसे छानकर दो चार टेम्पल दिन में एक बार लें। तो ये आज मैंने आपको कुछ GHRELU टिप्स दिए। देखो थोड़ा वीडियो बड़ा बन गया, मैं माफ़ी चाहता हूँ। और ये 31 दिसंबर है, इस पूरे साल के अंदर 2020 में हमसे भी कई गलतियां हुई होगी, होती है, क्योंकि मैं भी एक मानव हूँ। मेरी वजह से कईयों के दिल भी दुखे होंगे, कईयों ने कुछ भी कहा भी होगा। तो मैं आप सबसे, पूरे देशवासियों से, पूरे विदेश में मेरे भाई रहते हैं उन सबसे हाथ जोड़ करके प्रार्थना करता हूँ कि मेरे कोई भी गलती अपराध को आप क्षमा करेंगे और आपको आने वाला 2021 मंगलमय और सुख शांति देने वाला हो। जय श्री राम, जय हनुमान।